सूरत यानि डाइमंड सिती, सूरत यानि कपड़ा बाजार और सूरत यानि ब्रीज की सिती जी हां यहां के लोगों को सूरती लाला के नाम पर भी पहचाना जाता है एक और जहां उनके जहन में व्यापार रहता है तो वहीं दूसरी और राजनीती आए चलते हैं सूरतीयों के पास और पूछते हैं कि लोग सभा चुनाओ को लेकर क्या है उनके मुद्दे गुजराती में कहावत है कि सूरत नू जमन अने काशी नू मरन यानि सूरत का खाना और काशी में मृत्यू यह नश्तीव वालों को ही मिलता है वैसे ही सूरत के खाने का जो जाइका है वहाँ पे तड़का नहीं होता है लेकिन स्वाद इतना लाजवाब होता है कि खाने वाला उंगलिया तक चाट लेता है अब देख सकते हैं सूरत की चाहे लोचो हो, सूरत का चाहे बटाका पूरी हो या सूरत की उंधिया हो हर चीज में एक अपना स्वाद है, एक अपना जाइका है और ये चीज सूरत के लोगों का अपना खुद का मिजाज भी बताती है लोगों से बात करते हैं पहले तो हम ये लोचो ले लेते हैं और लोगों से बात करते हैं कि लोग क्या कहते हैं लोचो खाते-खाते क्या इस बार जो राजनीती हो रही है राजनीती में जिस तरीके का स्वात का जाईका है क्या उनको मिल पाता है और हमारे साथ ये सारे first time voters है उनसे बात करते हैं आप बताइए इस बार के चुनाओं के आपके मुद्धे कौन-कौन से होंगे जी मेन मुद्धे तो employment creation रहेगा जोब creation और farmer की साही रहेगी क्योंकि कहीं सारे farmer suicide कर रहे हैं बिना साही के उनको महेंगी महेंगी लोन लेने परती फिर चुका नहीं पाते हैं कहीं कारण से तो farmer का हो रहेगा और जोब creation रहेगा तो unemployment की बहुत ही problem as a youth तो जोब creation लगता है कि हमारा future उस पर डिपेंड करता है इसलिए आप बताइए आप कौन से मुद्धे को नजर में रखके वोट डालेंगे इस बार अभी पाकिस्तान ने दो बार हमला किया है हम पर तो मोधी सरकार ने उनको जवाब में दो बार surgical strike की है तो अभी surgical strike को महतों में रखते हुए कि मोधी जी ने हमारी इंडियान आर्मी को छूट दे दी थी कि आप करारा जवाब दीजिए तो ऐसे हम युवादन को भी ऐसा जोस मिलता है कुछ काम नया काम करने के लिए और करारा जवाब देने के लिए तो मैं अंत में आशा ही कोँगा मैं अभी हूँ चौकीदार आप है चौकीदार यस खास तो जो अभी रेप किसे बढ़ रहे है शुरत में भी आजकल रेप बढ़ा बहुत बढ़ा है यह सब को ध्यान पे रखते हुए इसको कैसे कम किया जाए यह अगत्या का मुद्धा होगा इसके जुनाओं में और अभी नंतन जी को जिस तरह से पाकिस्तान को दो ही दिन में शुड़वाना पड़ा मोदी जी की इस राजनीती को सेल्यूट है नमो अगें नमो अगें का नारा सूरत के लोग लगा रहे हैं साथी यह बताईए कि मुद्धा कौन सा होगा इलेक्शन में आपका मुद्धा कौन सा होगा जिसको नजर में रख्या वोट डालेंगे मुद्धा तो अभी किसानों का है और डेवलोप्मेंट भी होना चाहिए जो कुछ है यह बताईए कि सूरत में पाटीदारों का बहुत चलता था पाटीदारों की अच्छी खासी पकड़ है सूरत पर तो वैसे में लगता है हार्दिक पतेल ने कॉंग्रेस जॉइन किया है वो इफेक्ट करेगा पार्टी दारों को पहले से रहा ही है तो इफेक्ट तो आएगा बिलकुली पार्टी दारों को इफेक्ट आ नहीं वाला क्योंकि एजर मेजोरिटी पॉब्लिक इफेक्ट आएगा आपको लगता है ऐख को एसा हो सकता है कि वोड कम वोड़ कम मिले लेकिन जीते का तो मोदी ही क्योंकि उन्होंने काम ऐसा किया है डेवलप्मेंट किया है अधिस के छोटे में छोटे गाव तक उन्होंने बिदली पहुचा है है और देखिए यहां सूरत में कितने पूल बंदवाए है ट्राविक कम किया है बी अच्छी सुईदा पहुंचा ही है तो मेट्रो भी अभी अमदाबाद में चालू हो गई है तो ऐसे कई सुरत अभी मिनी सिंगापूर बनने जा रहा है तो ऐसे डियावलप्मेंट के लिए हमारे मोदी जी बहुत अच्छी अच्छे उनको प्रोच्छाइद करते हैं इसलिए अब लगता तो ऐसा ही है कि बहुत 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 बिल्कुल यहां पे देखिए मोदी जी को लो यहां पे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी कई बार आते रहे गुजरात के मुख्य मंतरी रहोते हुए तो कई बार आते ही थे लेकिन प्रधान मंतरी बनने के बाद भी यहां पर आये है तो लोगों में उसका असर साफ तौर पर दिखता है